हेलो फ्रेंड्स, मैं कीर्ति अपने channel gardeningwithkirtiverma में आप लोग का हार्दिक स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, मैं इस वीडियो की शुरुआत इस खूबसूरत से फ्लावर्स के साथ कर रही हूँ। फ्रेंड्स, यह एनुअल क्रिसेंथेमम के फ्लावर्स हैं। अब मई के महीना में भी ये काफ़ी अच्छी तरह से फ्लावरिंग कर रहे हैं, लेकिन इस मंथ के लास्ट तक ये ख़त्म हो जाएंगे फ्रेंड्स। और सभी को मैंने सीड्स से ग्रो किए थे। तो आज मैं malabar spinach के सीड्स को हार्वेस्ट करने वाली हूँ फ्रेंड्स। तो उसके सीड्स कैसे होते हैं पकने पर, तो चलिए उसे दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये malabar spinach के सीड्स हैं, ये पक चुके हैं। अगर मैं इसे पेड़ में छोड़ देती हूँ तो इसके सीड्स झड़ के इधर उधर उड़ते रहेंगे। जब ये पूरी तरह मैच्योर हो जाते हैं तब अपने आप निकलने लगते हैं और गिरने लगते हैं इधर उधर। तो मैं इसे निकाल लूँगी और उसके बाद इसे एक सप्ताह तक सन ड्राई करूँगी और फिर उसे लगाऊँगी। तो मैं लगा कर भी आप लोगों को दिखाऊंगी फ्रेंड्स। तो देखिए ये सब पक चुके हैं बिल्कुल। देखिए ढेर सारे इसमें सीड्स लगे हुए हैं, देखने में बहुत खूबसूरत लगते हैं फ्रेंड्स। और गर्मियों के दिन में जब हमारे यहाँ पालक नहीं ग्रो होता है तो malabar spinach बहुत अच्छी तरह से ग्रो हो जाते हैं फ्रेंड्स, इजली ग्रो हो जाते हैं। फ्रेंड्स, बहुत कड़ी धूप है, दस बजे ही लग रहा है कि जैसे बारह बज चुका है, बहुत तेज़ धूप है इस समय। लेकिन ये अच्छी बात है कि सीड्स काफ़ी अच्छी जल तरह से ड्राई हो जाएंगे और जल्दी ड्राई हो जाएंगे। तो सीड कुछ इस तरह से दिखते हैं फ्रेंड्स। और मेरे यहाँ पूरे गुच्छे में लगे हुए हैं, बहुत ही खूबसूरत छोटे-छोटे मोतियों की तरह लगते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, यह एक हरे पत्तेदार बेल वाली सब्जी है फ्रेंड्स, और बहुत इजीली ग्रो हो जाता है। जहाँ तहाँ इसके सीड्स गिरते हैं और अपने आप ग्रो हो जाते हैं। फ्रेंड्स, जितना न्यूट्रिशन आपको पालक की साग में मिलता है उतना ही न्यूट्रिशन इसमें भी रहता है। यह आयरन से भरपूर होता है और हर तरह के मिनरल्स पाए जाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे malabar spinach की बेल कुछ इस तरह सूखी हो गई है और जगह-जगह सीड्स काफ़ी लगे हुए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ भी काफ़ी लगे हुए हैं, छोटे-छोटे बिल्कुल अंगूर की तरह लगते ही हैं फ्रेंड्स। तो गिलहरियाँ भी इसे नहीं खाती हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसका हार्वेस्टिंग करते हैं। एक कैंची की सहायता से मैं इसके बंचेस को काट लूँगी। इसके गुच्छे को मैं कैंची की मदद से काट लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये कट गया, लेकिन ऐसे भी इसके सीड्स काफ़ी आसानी से निकल आते हैं ब्रांचेस से। तो देखिए इस तरह के सीड्स हैं पके हुए, इस तरह मैं कलेक्ट कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, इसमें कलर भी निकलता भी मैं दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह के कलर निकलते हैं और इसका जो कलर होता है बिल्कुल पक्के होते हैं। अगर आप हार्वेस्ट करें तो अपने कपड़े को बचाएं, नहीं तो कपड़े में इसका कलर लग जाता है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, हरे होने पर भी ये काफ़ी खूबसूरत दिखते हैं फ्रेंड्स।
तो चलिए मैं इसका पिक्चर आप लोगों को दिखाती हूँ कि ये जब पके हुए नहीं रहते तो कैसे दिखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये पिक्चर है। जब ये हरे होते हैं तो इस तरह दिखते हैं फ्रेंड्स और काफ़ी खूबसूरत लगते हैं, बिल्कुल सफ़ेद मोतियों की तरह लगते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, सारे सीड्स को काट के आप लोग से मैं मिलती हूँ। देखिए इस तरह रंग मेरे हाथों में लग गया है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने सीड्स को हार्वेस्ट कर लिया है। अब सभी को उठा के मैं इसे तेज़ धूप में सुखाऊंगी। तो देखिए मैंने धूप में डाल दिया, लगभग एक सप्ताह तक मैं इसे सुखा लूँगी अच्छी तरह, फिर मैं इसे लगाऊंगी, क्योंकि अभी यही मौसम है malabar spinach यानी पोए के साग को लगाने का। तो सूखा हुआ सीड्स मेरे पास पहले से है फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके जो सीड्स होते हैं सूखे हुए कुछ इस तरह दिखते हैं, बिल्कुल छोटे-छोटे गोल मिर्च के तरह दिखते हैं। अब इसे मैं पानी में लगभग सात से आठ घंटा भिगो दूंगी, क्योंकि पानी में भिगोने के बाद इसका जर्मिनेशन बहुत जल्दी हो जाता है। वैसे भी आप इसे डायरेक्ट मिट्टी में लगा सकते हैं। और लगाने के बाद थोड़ी सी मतलब हाफ इंच गड्ढे करके उंगली से उसमें लगाइए, उसके बाद उसमें सीड डाल के उसको ढक के उसमें वाटरिंग कर दीजिए फ्रेंड्स। तो चलिए आगे मैं आप लोगों को लगा के दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, malabar spinach ग्रो करने के लिए मैंने ग्रो बैग लिया है और इसमें मैंने पहले से ही मिट्टी तैयार कर रखी है। और ये जो सीड्स देख रहे हैं आप, उसे मैंने पाँच से छः घंटे के लिए भिगो दिया था। और ऐसे भी आप डायरेक्ट भी लगा सकते हैं बिना भिगोए हुए, लेकिन इससे जर्मिनेशन रेट तेज़ हो जाता है भिगोने पर। और देखिए इस तरह मेरी भुरभुरी मिट्टी है, तो इसमें मैंने fifty percent garden soil, forty percent गोबर की खाद और टेन परसेंट सैंड मिलाया था। और इसकी ऊंचाई देखिए एक फीट के लगभग है और चौड़ाई अठारह इंच है फ्रेंड्स। तो काफ़ी अच्छी तरह से इसमें ग्रो हो जाएंगे malabar spinach. और किसी भी चीज़ से आप छोटे-छोटे होल्स बना लीजिए, लेकिन होल की जो गहराई है वो आधा इंच से ज़्यादा नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स। और इस तरह मैं एक कैंची की मदद से इसमें होल बना ले रही हूँ। आप किसी चीज़ से आप होल बना लीजिए, उसके बाद उसमें सीड डाल दीजिए, ऊपर से मिट्टी से ढक के उसमें वाटरिंग कर दीजिए फ्रेंड्स। तो चलिए मैं सीड्स लगाती हूँ। तो हर इसमें होल में एक या दो सीड डालिए, उससे ज़्यादा नहीं फ्रेंड्स, लेकिन मैं एक ही डालूँगी। तो चलिए इस तरह धीरे धीरे मैं सारे में डाल के आप लोग को दिखाती हूँ। इस तरह सारे होल्स में मैं सीड डाल दे रही हूँ। उसके बाद ऊपर से मैं मिट्टी से ढक के उसमें वाटरिंग कर दूँगी। देखिए इस तरह मिट्टी से आप ढक दीजिए। उसके बाद आप किसी केन से वाटरिंग कर दीजिए, लेकिन बहुत ज़्यादा तेज़ी से वाटरिंग मत कीजिए फ्रेंड्स, नहीं तो क्या होगा कि सीड्स बाहर निकल आएँगे। तो देखिए इस तरह पूरी मिट्टी को अच्छी तरह से भिगो देना है, यानी तर कर देना है फ्रेंड्स, पानी से पूरी तरह तर कर देना है। तो मैंने कर दिया। अब चलिए जर्मिनेशन के बाद मिलते हैं फ्रेंड्स। छः दिन के बाद आप लोग का फिर से स्वागत है फ्रेंड्स। देखिए मेरे काफ़ी सीड्स जर्मिनेट कर गए हैं फ्रेंड्स। तो अगर हम भिगो के लगाते हैं सीड्स को, कोई भी सीड्स को, तो जर्मिनेशन रेट काफ़ी बढ़ जाता है। वैसे malabar spinach के सीड्स 10 से 15 दिन लगाते हैं जर्मिनेट होने में फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स अपडेट के साथ फिर हाजिर होती हूँ। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा friends. Bye friends, take care, happy gardening.